Hello Dosto, स्वागत है आपका हमारे channel career update by engineer में। मैं हूं रंजन राज और जैसा कि आपको पता है Technical छात्रों के लिए ये बेसिकली आईटीआई और डिप्लोमा वालों के लिए चैनल है, ठीक है। तो बेसिक Technical छात्रों के लिए हमारा जो MATH का कोर्स है वो शुरू हो चुका है। यानी कि अगर आप किसी Technical फील्ड से बिलोंग करते हैं, यानी कि आईटीआई के छात्र हैं, डिप्लोमा के छात्र हैं और किसी भी गवर्नमेंट जॉब की तैयारी कर रहे हैं, किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, तो वहाँ पे जो नॉन Technical सेक्शन पूछा जाता है, वहाँ पे जो MATH के क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसको बेसिकली ध्यान में रखकर हम लोग ये क्लास चला रहे हैं। साथ ही साथ आपने DRDO MTS का फॉर्म भरा हो और साथ ही अगर आपने GROUP D का भी फॉर्म भरा हो तो उसके लेवल की भी तैयारी हो रही है, तो आप आसानी से इन क्लासेस को ज्वाइन करके कोई भी एग्जाम क्रैक कर सकते हैं अगर आप भी अपने तरफ से थोड़ा सा प्रयास करते हैं तो। तो जैसा कि आपको पता है Number System का लेक्चर हमारा चल रहा है, ठीक है, Number System का चैप्टर हमारा चल रहा है। अब तक हमारे टोटल चार लेक्चर हो चुके हैं, ठीक है, जिसमें तीन लेक्चर हम लोगों ने Number System को पढ़ा है और एक लेक्चर में हम लोगों ने सिलेबस डिस्कशन किया है कि हम लोग को क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है, ठीक है। तो अगर आप उन लेक्चर्स को वॉच करना चाहते हैं तो आपको प्लेलिस्ट मिल जाएगा किस नाम से, math full course, ठीक है, इस नाम से आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक प्लेलिस्ट मिल जाएगा, तो आप जाके पुराने लेक्चर्स को वॉच कर सकते हैं। साथ ही जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण चीज़ है वो हमारा क्या है, Telegram Group, ठीक है, Telegram Group. Telegram Group का क्या नाम है, career update by engineer, यानी कि जो हमारे चैनल का नाम है वही हमारे Telegram Group का भी नाम है, ठीक है। तो आप इस ग्रुप को ज्वाइन करके जो भी टॉपिक मैं यहाँ पे पढ़ाऊँगा, ठीक है, MATH से रिलेटेड जो भी टॉपिक हम लोग पढ़ेंगे पाँच छः दिन में, एक वीक में, यहाँ पे क्या होगा, सैटरडे और संडे, ठीक है, इस ग्रुप में सैटरडे और संडे को क्या ऑर्गेनाइज होगा, Quiz ऑर्गेनाइज होगा। जितने भी मैक्सिमम से मैक्सिमम क्वेश्चंस हम लोग रख सकते हैं, कोई लिमिट नहीं है, पचास सौ जितने भी क्वेश्चंस हो पाएंगे मैं रखने की कोशिश करूंगा कि ज़्यादा से ज़्यादा क्वेश्चंस कराए जाएं। और वो क्वेश्चंस कहाँ से पूछे जाएंगे, जो भी टॉपिक मैंने अपने क्लास में कवर किए रहेंगे वहाँ से वो क्वेश्चंस पूछे जाएंगे। तो आप क्या क्या काम कर सकते हैं कि यहाँ से लेक्चर्स को अटेंड कर सकते हैं, साथ ही कोई बुक हो तो उससे प्रैक्टिस कर सकते हैं, और वहाँ पे जो वीक में Quiz ऑर्गेनाइज होगा यानी कि सैटरडे और संडे को, उसमें पार्टिसिपेट करके ये देख सकते हैं कि आपकी तैयारी कितनी है, यानी कि कितने क्वेश्चंस आप सही कर पा रहे हैं। जैसे आप एक तरह से एग्जाम ही बैठे हैं, एक मिनट का टाइम एक प्रश्न के लिए आपको दिया जाएगा, तो आप उस प्रश्न को कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप Telegram Group भी ज्वाइन कर सकते हैं, उसका लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, ठीक है। तो देखिए मैक्सिमम चीज़ें हम लोग पढ़ चुके हैं Number System में, कुछ चीज़ें जो हमारी बची हुई हैं उसको हम लोग देख लेते हैं, ठीक है। तो जैसा कि आप लोग को हेडिंग दिख ही रहा होगा, कि संख्याओं में भाग संक्रिया, यानी कि सिंपल प्रश्न पूछे जाते हैं संख्याओं में भाग संक्रिया पर आधारित, कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं आइए उसको देखते हैं। ठीक है, ठीक है, सबसे पहले हम क्या मानेंगे कि माना किसी संख्या, ठीक है, ए को, ठीक है, माना किसी संख्या ए को बी से विभाजित करने पर, बी से विभाजित करने पर भागफल क्यू तथा शेषफल आर आता है। ठीक है, ध्यान से समझिएगा कि माना किसी संख्या ए को, यानी कि कोई एक संख्या ए है, ठीक है, इस तरीके से इसको हम लोग किससे विभाजित कर रहे हैं, बी से विभाजित कर रहे हैं। ठीक है, इस तरीके से हम लोग भाग देते हैं तो बी से विभाजित कर दिया। अब बी से विभाजित करने के बाद भागफल हमारा क्यू क्या आ रहा है, भागफल हमारा क्यू आ रहा है। ठीक है, और यहाँ पे हमारा जो है शेष रिमाइंडर, यानी कि जो शेष है वो कितना आ रहा है, आर आ रहा है। तो सभी चीजें आपको जो है समझना जरूरी है। ए को यहाँ पे क्या बोलते हैं, यानी कि जिस संख्या में भाग दिया जाता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं, भाज्य। ठीक है, अभी देखेंगे कैसे प्रश्न बनता है। ठीक है, इसको इंग्लिश में बोलते हैं डिवाइडेंट। ठीक है, भाज्य यानी कि जिस संख्या में भाग दिया जाता है उसे क्या कहते हैं, भाज्य। ठीक है, तो आप यहाँ पे लिख लीजिए, जिस संख्या में, जिस संख्या में भाग दिया जाता है, ठीक है, और b इक्वल टू क्या हो जाएगा, b इक्वल टू हो जाएगा भाजक, इंग्लिश में क्या बोलते हैं, डिवाइजर। ठीक है, जिस संख्या से भाग दिया जाता है, ध्यान से समझिएगा, देखिए काफी बेसिक चीजें हैं लेकिन बहुत से लोगों को नहीं पता होती है। ठीक है, इससे प्रश्न सिंपल बनता है। तो जिससे भाग दिया जाता है उसे हम लोग क्या कहते हैं, उसे हम लोग कहते हैं भाजक। तो यहाँ पे आप लिख लीजिए, जिस संख्या से भाग दिया जाता है, ठीक है, जिस संख्या से भाग दिया जाता है, और भाज्य क्या होता है, जिस संख्या में भाग दिया जाता है। ठीक है, अब बाकी से भागफल और आपको पता ही है, क्यू इक्वल टू हमारा क्या है, भागफल, इसे हम लोग बोलते हैं क्यूसेंट। ठीक है, ठीक है, और आर, आर हमारा क्या है, आर है हमारा शेष।
शेषफल, जिसे हम लोग इंग्लिश में क्या बोलते हैं, रिमाइंडर। ठीक है, तो ये चार चीजें जो है आपको याद रखनी है। सबसे पहले कि भाज्य किसको बोलेंगे, भाजक किसको बोलेंगे, भागफल क्या होगा, शेषफल क्या होगा। अब देखिए प्रश्न में आपसे ऐसे पूछता है कि यदि, ठीक है, यदि ए को बी से भाग दिया जाए, भागफल हमारा कितना बचता है, क्यू आता है, तो शेष क्या होगा। यानी कि इन चारों में से तीन वैल्यू आपको दी रहती है और एक वैल्यू क्या रहती है, मिसिंग रहती है, वो वैल्यू क्या करनी रहती है, आपको निकालनी रहती है। तो इसके लिए आपको क्या याद रखना है, एक फार्मूला याद रखना है। ठीक है, एक फार्मूला नोट कर लीजिए, जिससे क्या हो जाएंगे आपके सभी प्रश्न जो है आसानी से हो जाएंगे। ठीक है, भाज्य बराबर भाजक गुणते भागफल प्लस शेषफल। ठीक है, ये फार्मूला आपको याद रखना है। ठीक है, भाज्य बराबर क्या हो जाएगा, भाजक गुणते भागफल प्लस शेषफल। ठीक है, इसी फार्मूले पे आपसे क्या पूछा जाता है, प्रश्न पूछा जाता है। बहुत ही सिंपल चीजें हैं, लेकिन क्या है, इंपॉर्टेंट है। अब देखिए प्रश्न आपसे कैसे पूछा गया है। एक हजार तिरालीस को किसी संख्या से भाग देने पर, ठीक है, यानी कि किसी संख्या से क्या किया जाए, एक हजार तिरालीस को भाग दिया जाए तो भागफल कितना आता है, भागफल आता है आपका ग्यारह। ठीक है, तथा शेषफल कितना दिया है, बीस, तथा शेषफल बराबर बीस। तो वह संख्या ज्ञात कीजिए, यानी कि एक हजार तिरालीस को किसी संख्या से भाग देने पर, किसी संख्या यानी कि कोई भी संख्या हो सकती है, किसी संख्या से भाग देने पर भागफल कितना आता है ग्यारह तथा शेषफल कितना आता है बीस, तो वह संख्या ज्ञात कीजिए जिससे भाग दिया गया। तो अब देखिए एक हजार तिरालीस को किसी संख्या से भाग देने पर, तो मैंने आपको क्या बताया, जिस संख्या में भाग दिया जाता है उसे क्या कहते हैं, उसे कहते हैं भाज्य। तो भाज्य की जगह पे हम लोग क्या रखेंगे, एक हजार तिरालीस बराबर भाजक, जिस संख्या से भाग दिया जाता है, यानी कि जिस संख्या से भाग दिया गया वही तो हमको ज्ञात करनी है, वो हमको क्या है नहीं पता, तो हम क्या कर लेते हैं, इसको x मान लेते हैं। भागफल कितना दिया है ग्यारह प्लस शेषफल कितना आपके पास है बीस। अब आप इसको सॉल्व कर लीजिए, एक हज़ार तिरालीस माइनस इसका पक्षांतर करेंगे इधर आएगा कितना आएगा बीस बराबर क्या हो जाएगा ग्यारह यक्स। इसको आप घटा लीजिए कितना आएगा ग्यारह हजार एक हज़ार तेईस बराबर कितना आएगा, ग्यारह एक्स, यक्स बराबर करेंगे एक हज़ार तेईस बटे ग्यारह, ग्यारह नवा निन्यानवे, कितना बचेगा, तीन बचेगा, तैंतीस हो जाएगा, ग्यारह तीन तैंतीस, यानी कि वह भाजक क्या हो जाएगा, भाजक बराबर हो जाएगा तैंतीस। ठीक है, तो इस तरह का कोई भी प्रश्न पूछे, अब देखिए मैं एक ही प्रश्न करा रहा हूं क्योंकि दस प्रश्न कराऊंगा तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। इस तरह का कोई भी प्रश्न पूछे, यानी कि आपको तीन वैल्यू दी रहे, यानी कि भाज्य भाजक भागफल दिया रहे, शेषफल पूछा रहे तो आप निकाल सकते हैं, भाजक भागफल शेषफल दिया रहे तो आप भाज निकाल सकते हैं, भाज्य भागफल शेषफल दिया रहे तो आप भाजक निकाल सकते हैं। इस तरीके से आप इस प्रकार के प्रश्नों को सॉल्व कर सकते हैं। लेकिन इसी में से क्या हो जाएंगे, जब दूसरे टाइप के प्रश्न पूछे जाएंगे तो वहां पे भी आप इस फार्मूले का यूज करके सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन आपको वहां पे बहुत ज़्यादा दिक्कत होगी। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, उसके लिए हम लोग ट्रिक का इस्तेमाल करेंगे। तो देखिए ये था टाइप टेन का प्रश्न जो हम लोग का चल रहा है Number System में, ये टाइप टेन का प्रश्न जो है था। ठीक है, इसके पहले पिछले लेक्चर में हम लोगों ने टाइप नाइन तक पढ़ लिया था, ये टाइप टेन का प्रश्न था। तो अब इसी के अंतर्गत हम लोग देखेंगे कि दूसरा प्रश्न घुमा के कैसे पूछ सकता है इसी भाग वाली संक्रिया से। ठीक है, तो दूसरा प्रश्न देखिए, देखिए दूसरे टाइप का जो प्रश्न है वो आपसे ऐसे पूछा जाता है, यदि किसी संख्या में, ठीक है, कोई संख्या है, छः से भाग देने पर पाँच शेष आता है, ठीक है, किसी संख्या में छः से भाग देने पर पाँच शेष आता है, ठीक है, तो उसी संख्या में तीन से भाग देने पर कितना शेष आएगा। अब देखिए यहाँ पे जो हमारा फार्मूला होता है भाज्य बराबर भाजक गुणते भागफल प्लस शेषफल, तो अगर वहां पे कोई चौथी वैल्यू क्या है, मिसिंग है, ठीक है, तो तीन वैल्यू हमको पता होनी चाहिए, तभी तो हम चौथी वैल्यू निकाल पाएंगे। लेकिन अगर पहले क्वेश्चन में देखें तो किसी संख्या में छह से भाग देने पर, यानी कि भाजक हमारे पास है और शेषफल है, जबकि हमारे पास भाज्य और भागफल दोनों नहीं है, ठीक है, तो हम लोग क्या करना पड़ेगा, हमको ये दो जब सेंटेंस मिल गए तो दो सेंटेंस को मानकर दो समीकरण बनाने पड़ेंगे, तब उसको सॉल्व करना पड़ेगा, तब हमको जाके उसका आंसर निकलेगा। या तो दूसरा ऑप्शन हमारे पास क्या है, ट्रिक। ठीक है, दो समीकरण आप बनाएंगे एग्जाम में, उसके बाद उस समीकरण को सॉल्व करेंगे, फिर अपना आंसर निकालेंगे, तो क्या हो जाएगी, ये प्रक्रिया बहुत ही लंबी हो जाएगी। तो हम लोग क्या करेंगे, ट्रिक का प्रयोग करेंगे। तो देखिए अगर इस तरह का प्रश्न आपसे पूछे तो आपको सबसे पहले क्या चेक करना है कि जो पहला भाजक है, ठीक है, वो दूसरे भाजक से भाज्य है कि नहीं, यानी कि विभाजित हो जा रहा है कि नहीं। ठीक है, देखिए किसी संख्या में छह से भाग देने पर जिससे भाग दिया जाता है उसको क्या बोलते हैं, भाजक, मैंने आपको पहले बताया। उसी संख्या में तीन से भाग देने पर, यानी कि यह क्या हो गया, दूसरा भाजक। तो स्टेप वन में हमको क्या करना है, ठीक है, स्टेप वन आप लिखिए, इसी स्टेप के हिसाब से आपको सॉल्व करना है। ठीक है, सर्वप्रथम यह देखते हैं, मैं थोड़ा छोटा लिख रहा हूं, देखते हैं कि पहला भाजक यानी कि पहले जिस संख्या से भाग दिया गया, पहला भाजक दूसरे भाजक से भाज्य है या नहीं, यानी कि भाज्य मतलब विभाजित है या नहीं। तो हम लोग चेक करते हैं, तो छः को अगर विभाजित करें तीन से तो आसानी से हो जाएगा पूरा पूरा, ठीक है, इस दो से कोई मतलब नहीं है, बस हमको यहाँ पे चेक करना है कि ये वाला जो भाजक है वो दूसरे भाजक से विभाजित हो जाए पूरी तरीके से, ठीक है। तो हमारा ये हो गया, ठीक है। अब स्टेप वन जब हम लोगों ने कर लिया तो स्टेप टू में क्या करना है, यदि मतलब ऐसा होता है यानी कि पहला भाजक दूसरे भाजक भाजक से विभाजित हो जाता है, तो यहाँ पे लिखिए यदि ऐसा होता है तो क्या किया जाता है, जो शेष आ रहा है, ठीक है, शेष में दूसरे भाजक से शेष फल जो आ रहा है पहले भाजक से आने के बाद, उसमें क्या किया जाता है, डायरेक्ट शेष फल में दूसरे भाजक से डायरेक्ट भाग दे दिया जाता है, दे दिया जाता है, और जो शेषफल, जो शेषफल बाद में प्राप्त होता है, बाद में प्राप्त होता है, वही हमारा उत्तर होता है, वही हमारा उत्तर होता है, ठीक है। अब ध्यान से समझिए, सबसे पहले अगर इस तरह का प्रश्न है, सीक्वेंस समझिए। सबसे पहले आपको क्या चेक करना है कि पहला भाजक दूसरे भाजक से विभाजित है कि नहीं। तो छह बटे तीन करेंगे तो आसानी से पूरा पूरा क्या हो जाएगा, विभाजित हो जाएगा, यानी कि दशमलव में नहीं जाना चाहिए, ठीक है। पूरा पूरा क्या होना चाहिए, विभाजित होना चाहिए। अब जब ये कंडीशन पूरी हो गई तो उसके बाद हमको क्या करना है, अगर ये कंडीशन पूरी हो जाती है यानी कि पहला भाजक दूसरे भाजक से पूरी तरह विभाजित हो जाता है, तो हमको क्या करना है, दूसरे भाजक के बाद हमको शेष निकालना है। तो जो पहले भाजक के बाद यहाँ पे शेष आया है यानी कि पाँच आया है, उस शेषफल में पाँच शेषफल आया है पहले भाजक से, उस शेषफल में डायरेक्ट दूसरे भाजक से भाग दे दिया जाता है। तो दूसरा भाजक क्या है, तीन है, तो तीन एक कम तीन, एक बार जाएगा, शेषफल कितना बचेगा, दो। बस यही हमारा क्या हो जाएगा, यही हमारा आंसर हो जाएगा, ठीक है। तीन से भाग दिया जाएगा तो कितना शेष आएगा, तीन से भाग दिया जाएगा तो शेषफल दो आएगा। तो इस तरीके से आप प्रश्न को कर सकते हैं। अब देखिए, अगर ऐसा हो जाए कि यहाँ पे जो पहला भाजक दे दे आपको सात दे दे, एग्जाम्पल के तौर पर, ठीक है, मैं एग्जाम्पल के तौर पर समझा रहा हूँ, यहाँ पे अगर पहला भाजक सात दे दे और यहाँ पे दूसरा भाजक तीन है, तो क्या पहला भाजक सात तीन से पूरी तरीके से डिवाइड होगा? नहीं होगा। सात जो है पूरी तरीके से डिवाइड नहीं होगा। तो इसका मतलब ये जो आंकड़े हैं वो क्या है, अपर्याप्त हैं। तो आपको आंसर में दिया रहेगा कि दिए गए आंकड़ों से शेषफल प्राप्त नहीं किया जा सकता है, यानी कि आंसर आपका तभी आएगा, आप चाहे उस फार्मूले में भी रख के करेंगे तभी तब भी आंसर नहीं आएगा। आंसर तभी आएगा जब ये पहला भाजक क्या रहेगा, दूसरे भाजक से विभाज्य रहेगा। ठीक है, दो कंडीशन आपको समझ में आ गई, विभाज्य रहेगा तो आपको ये करके शेषफल निकाल लेना है। अब तीसरी कंडीशन क्या बनती है कि यदि मान लीजिए यहाँ पे पहले भाजक से भाग देने पर शेषफल पाँच आ रहा है, ठीक है, तो उसके बाद हम लोग क्या कर रहे हैं, पाँच को तीन से डिवाइड कर रहे हैं, तो जो शेषफल मिल रहा है वही हमारा उत्तर हो जा रहा है। लेकिन अगर जो पहले भाजक के बाद प्राप्त शेष है वो दूसरे भाजक से ही छोटा हो, यानी कि मान लीजिए छह से भाग देने पर शेषफल दो आता है, ध्यान से समझिएगा, अगर पहले भाग संख्या में छह से भाग देने पर शेषफल दो आता है तो अब क्या करेंगे भैया, अब तो दो है, तीन से छोटा हो गया ना, तो अब कैसे भाग देंगे, ठीक है, तो अब आपको भाग देने की जरूरत ही नहीं है। यदि ऐसी कंडीशन आती है कि पहले भाजक द्वारा प्राप्त शेषफल, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, यहाँ पे कंडीशन थ्री, स्टेप थ्री लिख लीजिए, ठीक है, स्टेप थ्री में लिखिए, लिख लीजिए आप लोग तभी, क्योंकि सभी चीजें क्या होती हैं भूल जाती हैं अगर लिखेंगे नहीं। तो यदि पहले भाजक भाजक से प्राप्त शेषफल, यानी कि पहले भाजक से प्राप्त शेषफल कितना है, दो, पहले भाजक से प्राप्त शेषफल दूसरे भाजक से दूसरे भाजक से छोटा हो, दूसरे भाजक से क्या हो, छोटा हो जाए, तो वही अभीष्ट उत्तर हो जाएगा, वही अभीष्ट उत्तर होगा। ठीक है, ध्यान से समझिएगा, यानी कि छोटा है तो वही हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक है, फिर तो हम भाग देंगे नहीं, यानी कि जैसे यहाँ पे एक हो जाए, ठीक है, तो यहाँ पे क्या एक को हम लोग तीन से डिवाइड करके कोई हमको शेषफल मिलेगा, कुछ नहीं मिलेगा क्योंकि छोटा है, तो क्या करेंगे, यही हमारा उत्तर हो जाएगा। पहला हमको क्या चेक करना है, ध्यान से समझिए, पहला क्या चेक करना है कि ये जो पहला भाजक है ये दूसरे भाजक से विभाज्य है कि नहीं, चेक किया, फिर यहाँ पे शेषफल अगर इससे बड़ा है तो भाग दिया, जो शेष आया वो हमारा उत्तर हो गया। और यहाँ पे अगर शेषफल इससे छोटा है तो वही जो शेषफल होगा वही हमारा उत्तर हो जाएगा। तो इस तरीके के प्रश्नों को आप ऐसे कर सकते हैं और कई बार जो है एग्जाम में ये प्रश्न पूछे जाते हैं। अब हम लोग बढ़ते हैं अगले टाइप की तरफ, टाइप नंबर इलेवन। तो हेडिंग डाल लीजिए टाइप इलेवन।
देखिए यहाँ पे टाइप इलेवन में हम लोग क्या पढ़ेंगे कि अभाज्य संख्या की जांच करना। जैसा कि मैंने आपको Number System के पहले लेक्चर में ही पढ़ाया था कि विभिन्न प्रकार की संख्याएं, वहाँ पे भाज्य संख्या, अभाज्य संख्या, ठीक है, परिमेय संख्या, अपरिमेय संख्या, प्राकृतिक संख्या, पूर्णांक संख्या, पूर्ण संख्या, सभी संख्याओं को मैंने जो बेसिक है वो आपको बताया था। तो अभाज्य संख्या क्या होती है? ऐसी संख्या जो एक और स्वयं के अलावा और किसी संख्या से विभाजित ना हो, ऐसी संख्या का हम क्या कहते हैं? ऐसी संख्या को हम लोग अभाज्य संख्या और इंग्लिश में इसे क्या बोलते हैं? प्राइम नंबर बोलते हैं। तो अगर आपको कोई संख्या दे दी जाए, ठीक है, कोई संख्या आपको दे दी जाए तो आप कैसे पता करेंगे कि वो भाज्य है या अभाज्य है? अभाज्य का मतलब मैंने आपको समझा दिया कि एक, सभी चीजें वहां पे बताई थी, एक और स्वयं के अलावा, ठीक है, एक और स्वयं के अलावा किसी और से विभाजित ना हो, यानी कि किसी भी संख्या से विभाजित ना हो। और सबसे छोटी अभाज्य संख्या ये भी आपसे पूछता है, सबसे छोटी अभाज्य संख्या कौन सी है? दो। ठीक है, बहुत लोग कंफ्यूज होते हैं एक में, तो एक नहीं है, एक ना भाज्य संख्या है ना ही अभाज्य संख्या है, ध्यान रखिएगा ये बात को। पहला लेक्चर बेसिक नहीं देखा तो जाके देखिएगा क्या प्रश्न वहां से बनता है। सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या है? दो। और अभाज्य संख्या क्या होती है? जो एक और स्वयं के अलावा किसी से विभाजित ना हो। तो अब जैसे यहाँ पे एग्जांपल दे दिया कि एक सौ तिहत्तर, ठीक है, कि अब ये अभाज्य है कि भाज्य है, आप कैसे चेक करेंगे? तो सबसे पहले आपको एक ऐसी संख्या लेनी है जिसका जब हम वर्ग करें, यानी कि जिसको, जिसका हम स्क्वायर करें, वर्ग करें, तो वो संख्या क्या हो जाए, इस संख्या से बड़ी हो जाए। ठीक है, जैसे हम लोग देखते हैं तेरह, तेरह का अगर हम वर्ग करेंगे तो कितना आएगा? एक सौ उनहत्तर। ये सभी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए, मैक्सिमम पचास तक आप, आपको याद होनी चाहिए। ठीक है, पचास तक का वर्ग आपको क्या होना चाहिए, पता होना चाहिए। तो क्या एक सौ उनहत्तर एक सौ तिहत्तर से बड़ा है? नहीं, छोटा ही है। तो मैंने क्या कहा कि हमको एक ऐसी संख्या लेनी है जिसका जब हम वर्ग करें तो इससे क्या हो जाए, बड़ा हो जाए। ठीक है, जो संख्या हम लें उसका वर्ग करने करें तो इस संख्या से क्या हो जाए, बड़ा हो जाए। तो हम लोग क्या लेते हैं, चौदह लेते हैं। ठीक है, चौदह देखिए, चौदह का जब आप वर्ग करेंगे तो कितना आएगा, एक सौ छियानवे। यानी कि चौदह का स्क्वायर इज ग्रेटर देन किससे, एक सौ तिहत्तर। ठीक है, ये हमको पता चल गया कि चौदह का अगर हम वर्ग करें तो कितना आएगा, एक सौ छियानवे, और एक सौ छियानवे क्या है, एक सौ तिहत्तर से बड़ा है। तो जो भी संख्या हमारी यहाँ पे आएगी तो हमको क्या लिखना है, चौदह से छोटी अभाज्य संख्याएं, अभाज्य संख्याएं हमको लिखनी है। तो चौदह से छोटी अभाज्य संख्याएं कौन सी हैं? दो हो गया, तीन हो गया, पाँच हो गया, सात हो गया, ग्यारह हो गया और तेरह हो गया। नौ नहीं होगा क्योंकि नौ एक से भी विभाजित है, नौ से भी विभाजित है और तीन से भी विभाजित है। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा इन सब बात को। तो जो संख्या हमको यहाँ पे मिली, यानी कि जिसका वर्ग क्या है, इस संख्या से बड़ा है, उस संख्या से छोटी जितनी भी अभाज्य संख्याएं हैं वो हमको क्या कर लेनी है, यहाँ पे लिख लेनी है। तो चौदह से छोटी अभाज्य संख्याएं क्या है? दो है, तीन है, पाँच है, सात है, ग्यारह है, तेरह है। अब हमको क्या काम करना है कि इन संख्याओं से इसको विभाजित करके देखना है। अगर इनमें से किसी भी संख्या से एक सौ तिहत्तर विभाजित हो जाता है तो वो क्या हो जाएगी, भाज्य संख्या हो जाएगी। और अगर इनमें से किसी से भी ये विभाजित नहीं होता है तो एक सौ तिहत्तर हमारी क्या हो जाएगी, अभाज्य संख्या हो जाएगी। ध्यान से समझ लीजिए, आप लोग इसको लिख भी सकते हैं, अगर नोट आप बना रहे हैं तो उसमें पॉइंट करके जो भी मैं बोल रहा हूँ उसको आप लिख सकते हैं। तो देखिए, अब मैंने इसके लिए आपको क्या पता होना चाहिए, अगर आपको जल्दी कैलकुलेशन करना है तो आपको भाज्यता का नियम पता होना चाहिए, यानी कि रूल ऑफ डिवाइडेशन पता होना चाहिए, जो कि मैंने आपको पहले लेक्चर में पढ़ाया हुआ है। तो दो से अगर हमको काटना है किसी संख्या को तो उसके लास्ट में क्या होना चाहिए, कोई सम संख्या या जीरो होना चाहिए। तो क्या ये दो से विभाजित होगा? नहीं। तीन से हमको विभाजित करके नहीं देखना है भैया, हमको बस डायरेक्ट चेक करना है। अभी नहीं एक सौ तिहत्तर लिखा, अब तीन से करके देखेंगे, तीन पचे पंद्रह, दो बचेगा, तीन सते इक्कीस नहीं कटेगा, ऐसे नहीं करना है। बस जो भाज्यता का नियम मैंने आपको पहले लेक्चर में पढ़ाया है उससे क्या कर लेना है, डायरेक्ट चेक कर लेना है। अब तीन से अगर डिवाइड होगी कोई संख्या तो उसका नियम क्या है कि उन संख्याओं का योग तीन से डिवाइड होना चाहिए। जैसे एक, सात, एक, आठ, आठ, तीन, ग्यारह। तो क्या ग्यारह को तीन से हम लोग डिवाइड कर सकते हैं? नहीं। डिवाइड होगा? नहीं। तो इसका मतलब ये पूरी संख्या भी तीन से डिवाइड नहीं होगी। बस चेक कर लिया, आगे बढ़िए। पाँच से, पाँच से डिवाइड होगी? नहीं, क्योंकि पाँच से डिवाइड होने के लिए डिवाइड का रूल क्या है कि उसके लास्ट में पाँच होना चाहिए या क्या होना चाहिए, जीरो होना चाहिए। तो क्या यहाँ पे पाँच है, क्या यहाँ पे जीरो है, तो पाँच से विभाजित होगी? नहीं। ये नहीं कि अब आप यहाँ पे करने लगेंगे एक सौ तिहत्तर और पाँच से डिवाइड करके, एग्जाम का में आपको ऐसे नहीं करना है, बस डिवाइडेशन रूल लगाना है और आपको चेक कर लेना है डायरेक्ट। सात से विभाजित होने के लिए क्या होना चाहिए कि जो भी इकाई का अंक है उसका दुगना, ठीक है, यानी कि सत्रह में से क्या घटाएंगे, यानी कि जो ये दो अंक है सत्रह, इसमें से इकाई अंक का दुगना घटा दिया तो कितना बचा, ग्यारह। अगर ये संख्या सात से डिवाइड हो जाती है, यानी कि दो अंक जितने भी अंक रहे, यानी कि इकाई के अंक का दुगना किसमें से घटाना है, पिछले वाले अंकों में से। तो अगर ये संख्या सात से डिवाइड होगी तो पूरी संख्या सात से डिवाइड होगी, ठीक है। आप लोग जाके देखिएगा पहला लेक्चर में, ठीक है। तो ये सात से भी डिवाइड नहीं होगा। इसी तरह ग्यारह से भी नहीं डिवाइड होगा, तीन एक चार, ठीक है, विषम स्थान अंकों का योग समस्थान अंकों का योग, फिर माइनस करेंगे तो ग्यारह से भी डिवाइड नहीं होगा और तेरह से भी डिवाइड नहीं होगा। तो इसका मतलब जो ये एक सौ तिहत्तर है ये चौदह से छोटी किसी भी संख्या से क्या है, विभाजित नहीं है, यानी कि चौदह से छोटी किसी भी संख्या से विभाजित नहीं है, ठीक है। अगर किसी एक से भी विभाजित हो जाता तो ये क्या संख्या हो जा, कौन सी संख्या हो जाती, भाज्य संख्या, क्योंकि भाज्य संख्या वही होती है जो एक और स्वयं के अलावा किसी अन्य संख्या से भी विभाजित हो जाए। लेकिन ये जो ये संख्या है इनमें से किसी से भी विभाजित नहीं हो रही है, इसलिए एक सौ तिहत्तर क्या है, एक सौ तिहत्तर एक अभाज्य संख्या है, अभाज्य संख्या है, ठीक है। देखिए ऐसे प्रश्न पूछता है और आपसे प्रश्न पूछेगा एग्जाम में, GROUP D या DRDO MTS की बात करें, GROUP D में तो बहुत पूछता है कि निम्न में से कौन, निम्न में से कौन अभाज्य संख्या है, और आपको क्या कर देगा, चार ऑप्शन दे देगा, ठीक है। अब देखिए इसका ट्रिक भी मैं बता रहा हूँ, वो उसको पता है कि आप ऐसे शुरू से चेक करेंगे। तो इस तरह के प्रश्न हो जिसमें आपको चारों ऑप्शन चेक करने हो तो आप क्या किया करिए, चौथे ऑप्शन से शुरू किया करिए, ठीक है। लास्ट वाले ऑप्शन से आप शुरू करना की चेक किया करिए, ठीक है। तो मे भी हो सकता है आपको जल्दी जो है वो ऑप्शन मिल जाए। तो इस तरीके से आप क्या कर सकते हैं, अभाज्य संख्या, कौन सी संख्या अभाज्य है वो निकाल सकते हैं। और GROUP D में बहुत ही इस टाइप का जो है प्रश्न पूछा जाता है। अब आइए एक एग्जाम्पल और इस पर देख लेते हैं, एक एग्जाम्पल और देख लेते हैं। एक एग्जाम्पल क्या है हमारा, दूसरा है हमारा चार सौ सैंतीस, ठीक है। दूसरा एग्जाम्पल हमारा क्या है, चार सौ सैंतीस। तो अब चार सौ सैंतीस किससे वर्ग के छोटा है, तो हम लोग इक्कीस, इक्कीस का वर्ग करें तो कितना आएगा, चार सौ इकतालीस, ठीक है। तो चार सौ सैंतीस क्या है, इससे छोटा है। अब इक्कीस से छोटी, इक्कीस से छोटी अभाज्य संख्याएं क्या हैं, तो यहाँ पे लिखिए दो हो गया, ठीक है, दो हो गया, तीन हो गया, पाँच हो गया, सात हो गया, ग्यारह, तेरह, पंद्रह नहीं होगा, सत्रह हो जाएगा, उन्नीस हो जाएगा और बस, ठीक है। इतनी संख्याएं जो हैं हो जाएंगी। कितनी, इक्कीस से छोटी अभाज्य संख्याएं कौन सी हो जाएंगी, इक्कीस से छोटी अभाज्य संख्याएं इतनी हो जाएंगी। तो अब हम लोग क्या करेंगे, अब हम लोग चेक करेंगे, दो से विभाजित करके देखेंगे, तीन से, पाँच से, जैसे वही भाज्यता का नियम से उससे करके देखेंगे। तो ये जो हमारा चार सौ सैंतीस है ये किससे विभाज्य हो जाएगा, उन्नीस से। उन्नीस दूना अड़तीस, यहाँ पे कितना बचेगा पाँच, पाँच और सात सत्तावन हो जाएगा और उन्नीस त्रिक सत्तावन। तो ये संख्या जो है उन्नीस से विभाजित हो जाएगी। इसका मतलब ये जो संख्या है क्या है, अभाज्य संख्या नहीं है। ये कैसी संख्या है, ये भाज्य संख्या है। ठीक है, तो इस तरीके से आपको अगर चेक करना हो कि कौन सी संख्या भाज्य है कौन सी संख्या अभाज्य है तो आप आसानी से चेक कर सकते हैं। तो इतनी ही चीज़ें हमको Number System में मैंने अपनी तरफ से जो महत्वपूर्ण चीज़ें हैं, देखिए ग्रुप जो टारगेट मेरा है वो GROUP D का एग्जाम है, drdo mts का एग्जाम है, और साथ ही साथ आप किसी Technical एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं तो उसका टारगेट रख के हम लोग ये चल रहे हैं। ठीक है, अगर आप सोच रहे हैं कि S S C C G L इस क्लास से क्लियर हो जाएगा तो ऐसा कुछ नहीं है। मेरा जो पूरा फोकस है वो Technical छात्रों पर है, जिससे जो उनका Technical पार्ट MATH पूछा जाता है और GROUP D, DRDO इस तरीके के जो एग्जाम में जो प्रश्न सिंपल पूछे जाते हैं उसी को हम लोग टारगेट में रख के चल रहे हैं। ठीक है, तो वीडियो पसंद आओ तो लाइक कर दीजिए और शेयर कर दीजिए अपने दोस्तों के साथ। इसी के साथ हमारा ये Number System का जो चैप्टर है ये खत्म होता है। नेक्स्ट लेक्चर में हम लोग नया चैप्टर शुरू करने की कोशिश करेंगे और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि जो भी अगला वीडियो मैं अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल जाए। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक बने रहिए हमारे साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।